आज पोर्टफोलियो रिव्यू करने वाला हूं मिसेज विस्मय प्रकाश जी का, यानी कि विस्मय प्रकाश जी हैं, उनकी वाइफ का पोर्टफोलियो है। अब उन्होंने उनका नाम मेंशन नहीं किया, कोई रिक्वायरमेंट भी नहीं थी उसकी, ठीक है। तो यहाँ पर इनका जो पोर्टफोलियो है, आप लाइक कर दीजिए, आपके पोर्टफोलियो से आपके टारगेट से बहुत ज़्यादा ऊपर का आपको कॉर्पस क्रिएट होकर मिलने वाला है। और जो जो वीडियो लाइक करेंगे उनका पोर्टफोलियो बहुत शानदार तरीके से रिटर्न देगा आपको। क्यों देगा? क्योंकि वो आपका लाइक जो होता है मुझे मोटिवेट करता है, मोटिवेट करेगा तो मैं बहुत बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाकर लाऊंगा। पोर्टफोलियो से अलग भी आप कैसे अपने Investment को मैनेज कर सकते हो वो सब वीडियो साझा करूंगा। तो मिसेज विस्मय प्रकाश जी का जो पोर्टफोलियो है, इनकी एज 28 साल की है और लगभग अगले 20-25 साल तक ये इन्वेस्टेड रहने वाली हैं। तो बहुत शानदार टाइम होराइजन है। इतना टाइम होराइजन यदि आपके पास है आपके Investment को लेकर, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट इक्विटी मार्केट में यानी कि डायरेक्ट स्टॉक्स भी खरीद सकते हो अच्छी अच्छी कंपनीज के। और यदि Mutual Fund में निवेश करते हो तब यहाँ पर तब भी बहुत शानदार रिटर्न आपको मिलेंगे। और इस पोर्टफोलियो से आपको ये समझ में आ जाएगा कि हाँ कितने शानदार रिटर्न आपको मिल सकते हैं। यहाँ पर अमाउंट ऑफ द एसआईपी इतना मैटर नहीं करता है जितना कि टाइम होराइजन मैटर करता है, यानी कि जितना लंबा निवेशित आप रहोगे उतने ही ज़्यादा रिटर्न मिलने की संभावनाएं बनने की आपकी बहुत कई गुना बढ़ जाती हैं। तो यहाँ पर इनका जो पोर्टफोलियो है, टारगेट है उसका 2 से 3 करोड़ का। तो 2 से 3 करोड़ नहीं बनेगा आपका, आपने लाइक कर दिया है ना, बहुत ज़्यादा आपका कॉर्पस बनेगा, ठीक है। पहला जो स्कीम है उसका नाम है Nippon India small cap fund 2000 रुपए के एसआईपी। दूसरी स्कीम है एक्सिस स्मॉल कैप फंड 2000 रुपए के एसआईपी। दोनों ही अच्छी स्कीम है, स्मॉल कैप की कोई दिक्कत नहीं है। क्वांट स्मॉल कैप फंड 2000 रुपए के एसआईपी, ये भी अच्छी स्कीम है। Nippon India multi cap fund, इसके अंदर 2000 रुपए के एसआईपी, तो ये भी कैटेगरी का अच्छा फंड है। थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन के लिए इस प्रकार के फंड भी मल्टी कैप वगैरह आप ऐड कर सकते हो, जिससे कि फंड मैनेजर को ये थोड़ी सी छूट होती है कि ये डिफरेंट कैटेगरी यानी कि मार्केट कैप के फंड को, स्टॉक्स को अपने जो पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। दो हज़ार रुपए के एसआईपी इसमें जा रही है। PGIM India mid cap fund दो हज़ार रुपए के एसआईपी, मिड कैप का अच्छा फंड है। और जी लास्ट है टाटा डिजिटल इंडिया फंड दो हज़ार रुपए की एसआईपी। अब ये सेक्टोरल फंड है, मैं हमेशा बोलता तो रहता हूं, वो खैर एक अलग टॉपिक है कि हाँ सेक्टोरल फंड में आपको क्यों निवेश नहीं करना है, लेकिन कई बार सेक्टोरल फंड में निवेश करना बहुत आपके लिए अच्छा भी साबित हो सकता है। क्यों हो सकता है? आपको पता है कि हाँ ठीक है सेक्टर चलेगा तो फंड अच्छा ही परफॉर्म करेगा, लेकिन सेक्टर में कोई गिरावट आ गई तो फंड के रिटर्न जो है कम हो जाएंगे। तो इस बात को आप चेक करते रहिए। दो हज़ार रुपये के एसआईपी है, टाटा डिजिटल में कंटिन्यू रखिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका टाइम होराइजन बहुत अच्छा है। यदि आपको बीच में ऐसा लगता है कि हाँ इस फंड ने अभी बहुत शानदार आठ दस पंद्रह बीस सालों में अच्छा परफॉर्म कर दिया है, उस समय आप रिडीम कर सकते हैं, बाकी के फंड को कंटिन्यू कर सकते हैं। और ऐसे मौके आपको अगले बीस सालों में तो कई बार मिलेंगे, ठीक है, चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। अब देख लेते हैं कि इसके जो इनके पोर्टफोलियो के रिटर्न यानी कि एवरेज सीएजीआर क्या निकल कर आता है और बीस साल में प्लस पच्चीस साल में कितना कितना जो है कॉर्पस क्रिएट होगा। और जब पच्चीस साल वाला कॉर्पस आप देखोगे ना तो आप देखकर हक्के बक्के रह जाओगे, ठीक है। पहले देख लेते हैं बीस साल में तो एवरेज सीएजीआर निकल कर आता है सत्रह प्रतिशत का। सत्रह परसेंट का सीएजीआर ना तो बहुत ज़्यादा हायर साइड पर है और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है, बहुत अच्छा एवरेज सीएजीआर है सेवनटीन परसेंट का। तो अगले बीस साल में बारह हज़ार रुपये की आपकी एसआईपी यहाँ पर जा रही है।
और इस एसआईपी से अगले 20 साल में अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार रुपये आपकी जेब से जाएंगे पैसे। अब इन पैसों पर आपको कितना रिटर्न मिलेगा, सिंपल भाषा में यदि बोलें तो ब्याज मिलेगा तो वो आपको रिटर्न मिलेगा दो करोड़ चौदह लाख रुपया। अगले 20 साल में आपका कॉर्पस हो जाएगा कुल मिलाकर दो करोड़ बयालीस लाख रुपया। लेकिन असली कहानी स्टार्ट होती है अब से आगे, जो अगले वाले पांच साल होंगे ना, वो आपकी पिक्चर पूरी चेंज कर देंगे। आपका टारगेट कितना है, दो से तीन करोड़ का, लेकिन देखते हैं कि कितना बनता है आपका। तो यदि अगले 25 साल तक इस पोर्टफोलियो को आपने कंटिन्यू किया तो आपकी पॉकेट से कितना जाएगा, 36 लाख रुपया। पहले कितने जा रहे थे, अट्ठाईस लाख अस्सी हजार रुपए। तो यहाँ पर आठ लाख से भी कम का जो है आपको एडिशनल देना पड़ेगा, लगभग सात ही लाख रुपए का। इस पर आपको लेकिन रिटर्न कितना मिलेगा, पहले कितना रिटर्न मिल रहा था आपको, दो करोड़ चौदह लाख रुपया, अब कितना मिलेगा, पांच करोड़ चालीस लाख रुपया, दो गुने से भी ज्यादा, लगभग तीन गुना, ढाई पौने तीन गुना, ठीक है। पांच करोड़ चालीस लाख रुपया मात्र ब्याज मिल जाएगा लगभग, माने सिंपल भाषा में, यानी कि रिटर्न मिल जाएगा। और आपका कॉर्पस कितना बनेगा, पांच करोड़ छिहत्तर लाख रुपया, ऑलमोस्ट पौने छह करोड़ का आपका कॉर्पस बन जाएगा। आपका टारगेट कितना था, तीन करोड़ रुपए का, और ये बनेगा निश्चित तौर पर। आप चलिए उस समय तक मैं रहूं, कौन रहे कुछ नहीं पता, लेकिन उम्मीद करते हैं कि हम लोग रहेंगे, ठीक है, वो देखेंगे। और शायद आपको याद भी रहे ये बात, यदि आप 25 साल तक इस पोर्टफोलियो को कंटिन्यू कर लोगे तो 5 करोड़ का लगभग आराम से इतना तो पोर्टफोलियो आपका कॉर्पस बन ही जाएगा। तो मैंने स्टार्टिंग में बोला था ना कि लाइक कीजिए, आपके टारगेट से भी कई गुना ज़्यादा आपको जो है कॉर्पस क्रिएट करने वाला है ये पोर्टफोलियो आपके लिए। तो यदि ऐसा है और आपको पोर्टफोलियो का एनालिसिस अच्छा लगा है, सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं, और यदि अब भी कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, उसका भी मैं आपको रिप्लाई करूंगा। कई बार रिप्लाई देने में समय लग जाता है, अब उसके कई कारण होते हैं। एक तो कुछ व्यस्तता के कारण मैं टाइमली रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, लेकिन देता जरूर हूँ। कई बार ऐसा होता है कि दो तीन दिन में रिप्लाई आ रहा है, लेकिन आएगा जरूर। और ऐसा नहीं कमेंट में पढ़ता नहीं, कई बार तो मैं कमेंट पढ़ लेता हूँ लेकिन रिप्लाई करने का समय नहीं होता कि जल्दी जल्दी सारे कमेंट पढ़ लिए, रिप्लाई बाद में दे देता हूँ मैं उसी हिसाब से। और सारे मैं मेंशन यानी कि अपडेट अपने पास जो है रिकॉर्ड रखता हूँ कि किसका पोर्टफोलियो आया है, कौन सा पोर्टफोलियो कब रिव्यू करना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि ऐसा है तो लाइक कीजिए, बाकी लोगों के साथ भी साझा कीजिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।